और यह चीज मैंने लिए है अपनी बाइक के लिए और इसका नाम है यामाल्यू पी कार्बन क्लीनर जो की पेट्रोल में मिक्स होके जो कार्बन डिपोजित होते हैं जो की हैड वगरा में और जो फ्यूल पंप टैंक में जो भी कार्बन डिपोजित जमा होते हैं उनको क्लीर करता है यहां पर लिखा हुआ भी एफिशेंसी इट प्रवाइज रैपिट क्लीन अप्टू पॉफॉमेंस थ्रूआउट दा इंटायर फ्यूल लाइन फ्यूल लाइन को क्लियर करता है और एड़ेटिव एफिशेंसी जो भी है रिमूव करता है कार्बन डिपॉजिट जो फ्यूल मेट्रिंग सिस्टम होता है उससे यहां पर कार्बोरेटर के लिए यहोता है और एयर ब्लेंड के लिए होता है फ्यूल बट्स के लीए होता है manifold and intake values के लिए को यह सही करता है और fuel economy को भी यहां पर सही करता है और जो power है उसको यहां पर restore करता है और exhaust emissions जो होते हैं उसको भी यह सही करता है यहां पर इसकी value अगर यहां पर दिख सकते हैं और यहां पर लिखा हुए expiry date 12 month की होती है तो यह यहां पर March 2023 की packing है और इसकी मुझे पड़ी है 130-130 रुपे यहां पर price यह 50 ml का एक pack है तो इसको सीधे tank खोल के डालना है गाड़ी के जो petrol tank है उसमें तो यह तो यहां पर sealed है इसको कोई पेचकरस या कोई चीज यहां पर खोलना पड़ेगा उसके बाद से दिखाते हैं आपको तो फ्यूल टैंक को ओपन करेंगे कि अगर इसके बाद में इसको यहां से इस तरह के से प्लोकवाइस गुमा के देख सकते हो यहां कि 50 ml का है पूरी तरस से भारा हुआ नहीं क्योंकि 50 ml इसमें डाल गया है तो इसको सीधे ही आप कि अनदर कि डाल देंगे तो यह चीज़ करती क्या है यह आपके जो फ्यूल है पेट्रोल उसके साथ में मिक्स होके जो टैंक में है जो फ्यूल पंप में है और जो हैड़ वगरा में जो कार्बन टीपोजिट जमते हैं उनको यह क्लीन करने का काम करता है उसके साथ में आपका जो टैंक है उसमें 2 लिटर कमसे कम फ्यूल होना चाहिए दो डालेटर फ्यूल होना चाहिए उसे जादा के लिग नहीं है क्योंकि वह फिर आपके फ्यूल का मिक्चेर का जो बैलनस है वह उपर नीचे हो जाएगा यह महां की वेबसाइट पर भी दिखाया गिया है कि 50 ml के साथ में दो लिटर पेट्रोल यूज करना है टैंक में तो यह जीज आपको डेफिनेटली यूज करनी चाहिए हर 4000-5000 किलोमेटर में एक बर यूज करोगे चाहिए कि कोई सी भी बाइक हो उसमें आप यूज कर सकते हो कार्बरेटर हो या फ्यूल इंजक्टेट हो कार्बन वगरे क्लीन करते रहेगा तो उससे आपको यह एक फायदा होगा कि आपका जो फ्यूल पंप है उसकी लाइफ बढ़ेगी आपको जल्दी वह सारे खर्चे नहीं आएंगे और फ्यूल जो एकोनोमी है जो माईलेज है वह भी आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी मतलब वह बैलेंस रखेगा यह चीज तो यह ज्यादा महांगी चीज नहीं है एक सो तीरसेट रुपे का इसका प्राइस है तो इसको आपको डेफिनेटली कंसिडर करना चाहिए हर पांट सेट किलुमेटर तक मैं आपको ड अच्छेस कर सकते हैं और सिध को खोल के दिखूर तक में लिटित तक मैं इसको इसको कर सकते हो तो यहनतão वीडिओ में आपको यह वीडिओ पसंद आहा तो इस वीडियो को लायक करदो को सब्सक्राइब कर लो और मैप से मिलता हूँ अगली ऐसे यह इसरी कुछ वीडियो में तब तक के लिए बावाए